बिस्मिल्लार मेर्मान इर्रहीम असलाम अलेकूम वेलकम तो इस वीडियो विजनेस मैथ फॉर आइकॉम पार्ट वन बुक हम शाही जमाल की फॉलो कर रहे हैं चप्टर नंबर टू कंटिनी हो है रेशियो प्रपोर्शन एंड परसंटेज एक्ससाइस नंबर टू का कोशन न इस सेलिंग प्राइस इस रुपीज 345 फा इंड दे प्रॉफित और लॉस पर्संटेज थिक को आर्टिकल की जो कि कितनी है 300 ठीके और हमें प्रेजिंग प्राइस भी हमें पता है जो कि है 3100 फॉर्टिफाइफ है अरहमें क्या फाइंड करना है प्रोफित और यह लॉस पर जो कि हमारे पास data given है यानि कि क्या क्या चीज़े हमें given है वो लिख देंगे जो कि हमारे पास है cost price ठीक है हमारे पास cost price given है जो कि है तो रुपीज 300 और हमारे पास selling price given है जो कि है रुपीज 345 तो ये हमें साफ पता चल जाएगा ये हमें profit या loss किसकी percentage निकालनी है तो यह हम पता है यह 300 में से अगर हम minus 45 करें तो यह हमारे पास profit आता है ठीक है तो यह हमारे पास profit की यहाँ पर हमें क्या निकालनी है percentage निकालनी है ठीक है ना जो कि हमें निकालनी है profit की percentage निकालनी है तो अभी हमने kosher mark कर दिया यानि कि हमें profit की percentage निकालनी है और ये दो हमारे पर गिवन है cost price और selling price ठीक है तो हमें formula भी पता है यहां हम लिख देते है we know that जो कि हमारा profit या gain जो भी कहने इसका formula होता है equals to selling price minus cost price ठीक है SP minus CP यह profit है यह profit formula इसका profit निकालने के लिए ठीक है तो हमारे पास selling price और cost price दोनों given है selling price हमारे पास हो जाएगी 345 तो हम लिख देंगे 345 और minus कर देंगे cost price जो कि है 300 तो यह हमारे पास क्या जाएगा profit आजएगा ठीक है तो यह हमने इस तरह देखने के साथ ही समझ जाना है कि हमारे पास profit वाली profit हो रहा है या loss हो रहा है तो और हमें फिर उसकी percentage निकालने होगी तो यह हमने इसका profit निकाला 345 में से 300 को minus कर देंगे तो हमारे पास आजएगा 45 तो हमारे पास profit आ रहा है 45 और हमें profit के क्या निकालने है percentage निकालने है ठीक है जो हमें मांगा गया है जो कि है percentage तो उसका भी हमें formula बता है तो यहां लिख देते है we know that अलग-अलग formulas होते है न याद रहे profit percentage का loss percentage का और profit का और loss का अलग-अलग formulas होते ठीक है तो यह हमारे पास था सिप profit का formula अब हम क्या निकालने जा रहे है percentage profit का formula ठीक है percentage profit का formula हमें पता है जो कि है profit upon cp multiply by 100 तो यहां पर यह profit percentage हमें निकालनी है जो कि है profit हमने निकाला है जो कि है 45 45 को divide कर देंगे किस से cp से जो कि हमारे पास given है cost price यानि के 300 और multiply कर देंगे 100 से तो यह हमारे पास किया जाएगा profit का percentage 45 को हम simple 100 से multiply करतें तो यह हो जाएगा 4500 upon 300 ठीक है 300 से यह जो 0 से 0 cancel हो गए उपर से बचा हमारे पास 45 और नीचे से हमारे पास बचा 3 मैं एक एक step कर रही हूँ क्या कि आपको clear समझ में आए तो यह हमारे पास उपर से 45 upon 3 ठीक है 45 upon 3 अब divide कर देंगे हम simple 45 divided by 3 तो यह हमारे पास आ रहा है 15 तो यह हमारे पास आ रहा है 15 यानि कि यह हमारा इसकी profit की percentage कितनी निकल रही है profit की percent निकल रहा है 15 और percent है तो यह हमने percent लगाना है ठीक है percentage के यह sign आ गया यानि कि 45 की percentage कितनी है 15 तो हमने इसकी profit था तो हमने profit निकल रहा है ठीक है यह नहीं कि हमें loss और profit दूना निकलना है नहीं वह हमें खुद देखना पड़ेगा कि हमें यह पर profit निकलना है या लॉस निकलना है ठीक है तो इसका यह जो ए पार्ट था यह मैंने सॉल्व करवा दिया इसका आ रहा है आंसर 15 परसंटेश ठीक है अब इसका नेक्स पार्ट है वह मैं इंशाल्ला नेक्स वीडियो में अप्लोड करती हूं तो थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो अला हाफिस